Hello everyone, welcome and welcome back to my channel Mercy Singh. तो आज के वीडियो में आप सभी के लिए लाई हूँ Guwahati University के B.Ed entrance या फिर B.Ed एडमिशन के बारे में। तो आप सभी लोग इस वीडियो को प्लीज़ बिना स्किप किए देखना, क्योंकि सारा कुछ इन्फॉर्मेशन Guwahati University के ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने आप लोगों के लिए सर्च करके कलेक्ट किया है। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
Guwahati University B Ed admissions के लिए पहले आप सभी को एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना होता है। तो इसमें अपीयर करने के लिए आपको B A, B S C, B com या फिर M A, M S C, M com कोई भी एक कोर्स आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स से पास होना पड़ेगा किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, बोर्ड से। और अगर S C, S T, O B C, P W D category हो तो फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने से भी हो जाता है। तो total number of question hundred आएगा जो आपका B.Ed एंट्रेंस टेस्ट है। सारा कुछ M C Q type question आता है। हंड्रेड क्वेश्चन में से आपका जो एक क्वेश्चन आप करेक्ट करते हो उसके लिए आपको फोर मार्क्स दिया जाता है। इसी के कारण टोटल मार्क्स फोर हंड्रेड और वन ट्वेंटी मिनट्स आपको टाइम दिया जाएगा। इसी टाइम के अंदर आपको सारा पेपर कंप्लीट करना होता है। और क्वेश्चन पेपर आप लोगों को घर में लाने नहीं देगा, वहीं पे आपको सबमिट करना होता है। तो बहुत लोग क्वेश्चन पेपर का पी डी एफ मांगते हैं मुझसे, पर मुझे मेरे पास मतलब किसी के पास क्वेश्चन पेपर नहीं रहता है, ठीक है। और जैसे कि मैंने बताया ये टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का है, हम इसी से आइडिया लेंगे क्योंकि ये अपडेट नहीं किया है वेबसाइट पे, syllabus सेम ही रहेगा हर साल के लिए, ठीक है।
Guwahati University का B.Ed syllabus चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। तो पहले आप लोगों को वो सारा कुछ syllabus में दिखाऊंगी स्क्रीन पर और कैसे क्या पढ़ना है सब कुछ मैं बता दूंगी। और पहले का वीडियोस भी आप लोगों को देखना है, वहाँ पे मैंने बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स भी बताए हैं और कहाँ से बुक्स कलेक्ट करनी है, पी डी एफ कैसे डाउनलोड करनी है टेलीग्राम चैनल से, वो सब कुछ भी मैंने बता रखा है। तो प्लीज़ पहले का वीडियो ज़रूर देखना।
तो सेक्शन ए वन ट्वेंटी मार्क्स में आएगा general English, vocabulary, tense, voice, narration, prepositions, correction of sentences and comprehension. Next section B one twenty marks में आएगा जनरल नॉलेज। आपको current affairs, Indian history, polity, general science सारा कुछ देखना होगा इस पार्ट के लिए। Then section C, इनका भी वन ट्वेंटी मार्क्स का आएगा test of reasoning and numerical ability, ठीक है। और इनके बारे में मैंने अलग से वीडियो बना के रखा है अपने चैनल में, आप जाके देख सकते हो प्लेलिस्ट में।
सेक्शन डी का आएगा forty marks, current Indian education issues and policies के बारे में आएगा। N E P twenty twenty ये करंट syllabus है, आप देख लेना। जिनका भी बुक खरीद रहे हो, अगर ये बुक में नहीं है तो आप वो syllabus के अकॉर्डिंग वो बुक मत खरीदो, ठीक है। उसके बाद R M S A, S S A, universalisation of elementary education, right to education, ये सारा कुछ आपको पढ़ना होगा, ये syllabus में आएगा, मतलब एग्ज़ाम में आएगा, ये syllabus है, ठीक है। और क्वेश्चन के बारे में भी थोड़ा देख लेते हैं, क्वेश्चन पैटर्न मतलब कैसा आएगा। तो एक क्वेश्चन आपका फोर मार्क्स रहेगा, जैसे कि मैंने पहले बताया है, पर ये सारा कुछ क्वेश्चन एम सी क्यू टाइप होगा, चार ऑप्शंस रहेंगे, एक आंसर करेक्ट करना होगा और जो आंसर करेक्ट आप करोगे उसका आपको ओ एम आर शीट में फिल करना होगा गोल गोल करके। और इंग्लिश में पेपर आएगा, आसामीज, हिंदी ये सब मीडियम में नहीं आएगा, ठीक है। तो बहुत लोग पूछते हैं क्या मीडियम में आएगा। और ओ एम आर शीट में आप लोगों को मैंने बताया वो राउंड राउंड करके फिल करना होता है। और एक राइट आंसर के लिए चार मार्क्स, और अगर एक आप गलत करते हो, जो भी आपने मार्क्स मिले थे उसमें से एक मार्क्स घटा दिया जाएगा, मतलब डिडक्ट करेगा, ठीक है। और अगर आप कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करते हो तो उसके लिए मार्क्स नहीं दिया जाएगा, कटेगा भी नहीं, मतलब घटेगा भी नहीं, बढ़ेगा भी नहीं, ठीक है। और मेरिट लिस्ट आप लोग देख सकते हो, मेरिट लिस्ट किसकी बेसिस पे आता है, जो भी मार्क्स आपको मिलता है उसके बेसिस पे आएगा। पर यहाँ पे भी कुछ रीजंस दिया गया, क्राइटेरियाज दिया गया, वो सब कुछ आप बाद में पढ़ लेना, पर अभी बहुत टाइम है, मेरिट लिस्ट के बारे में नहीं देखेंगे अभी। Reservation and relaxation G U rules के अकॉर्डिंग आप लोगों को मिल जाएगा। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने बता दिया है, forty five percent for reservation category और अनरिजर्व मतलब जनरल के लिए फिफ्टी परसेंट होगा। और एंट्रेंस के लिए आप लोग जो एप्लीकेशन फ़ीस दोगे ये लास्ट ईयर का है, लास्ट ईयर मतलब टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का है, ट्वेंटी थ्री में बढ़ा था, फिर अब ट्वेंटी फोर में और भी बढ़ने का चांस है, ठीक है।
और दोस्तों आप लोगों का कुछ भी अगर क्वेश्चंस है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हो, इंस्टा में डी एम कर सकते हो, मेरा इंस्टा I D नीचे रहेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और आप लोग कमेंट करके मुझे बताना आज का वीडियो कैसा लगा। और अगर कुछ भी क्वेश्चंस क्वेरीज है तो मुझे आप लोग कमेंट में बता सकते हो, तो मैं उसका सारा रिप्लाई करूँगी। धीरे धीरे वीडियो आएगा पर आएगा ज़रूर, तो आप लोग टेंशन मत लो।
और एक इम्पॉर्टेंट बात, आप लोगों के लिए मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं only for B Ed entrance related. तो कैसे आपको एडमिशन लेना है, फ़ीस कितना रहेगा एडमिशन में, कौन कौन से कॉलेजेस में ले सकते हो, government college, private college, difference बता दिया है, फ़ीस स्ट्रक्चर बता दिया है मैंने, और कैसे आपको अप्लाई करना है हर एक कॉलेज में, सारा कुछ इन डिटेल्स मेरे चैनल पे आपको मिलेगा। प्लीज़ वीडियोस को देखिए और थोड़ा सा आइडिया ले लीजिएगा, क्योंकि जब आपका एडमिशन के टाइम में वो किसी को नहीं पता होता है, कोई हेल्प करने वाला नहीं होता है, तो आप लोग बहुत आ, मतलब गलत कर सकते हो या फिर कुछ आप लोगों से गलती हो सकती है। तो आप लोग पहले से मेरे वीडियोस को देख के थोड़ा सा जानकारी ले सकते हो।
Guwahati University के B.Ed entrance के ऊपर जो सारे क्वेश्चंस आए हैं तो आप लोगों को मैं बता देती हूँ कि B.Ed entrance हम लोग अभी सेकेंड ईयर में है, तो हमारा एग्जामिनेशन होने का चांस है अगस्त महीने को। तो अगर अगस्त महीने को हम लोग का एग्ज़ाम होगा तो इससे पहले एक दो महीने पहले से आप लोगों का नोटिफिकेशन आ जाएगा। जो B.Ed करना चाहते हो और जो पहली बार मेरे वीडियोस देख रहे हो वो लोग आ, मेरे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो Guwahati University के B.Ed entrance कब हुआ था, क्या syllabus रहा, सारा कुछ मैं डिस्कस कर चुकी हूँ ऑलरेडी। और इस बार दो हज़ार चौबीस के लिए मैं बता देती हूँ कि आप लोगों का एंट्रेंस भी इस बार अगर हम लोग का अगस्त में होता है तो जून जुलाई तक आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और अगस्त महीने को हमारा एंट्रेंस जब होगा उसके बाद आप लोग एडमिश कर एडमिशन आप लोगों का एडमिशन के लिए नोटिफिकेशन आएगा। सारे कॉलेजेस में आप लोगों को अप्लाई करके रखना है, ठीक है। तो हर एक क्वेश्चन के लिए आपको चार ऑप्शंस रहेंगे, M C Q type question होता है, तो चार ऑप्शन में से जो करेक्ट होगा उसको चूज़ करना है। तो अगर आपने करेक्ट वाला चूज़ किया है तो आपको चार मार्क्स मिलेंगे और अगर आपने गलत किया है तो आपका जो भी आपको मार्क्स मिलने थे वो मार्क्स में से भी आपको वन मार्क्स मतलब एक मार्क्स डिडक्ट होते जाएगा कम। तो आप लोगों को ध्यान से पढ़ाई करनी है, ध्यान से आपको आंसर करनी है, क्वेश्चंस भी अच्छे से पढ़ लेनी है। अगर आपने गलती से भी आ, मतलब एक आ, गलत कर दिया तो आपका क्या होता है, मार्क्स कमते जाएगा। तो आपको कमाना नहीं है, मार्क्स बढ़ाना है, ठीक है। तो अच्छे से प्रिपरेशन करो, आ, आप लोगों का बहुत जल्दी नोटिफिकेशन आएगा कुछ महीने बाद। तो आप लोग stay tune for next video, और मैं वीडियोस लाती रहूँगी इसके ऊपर। और कुछ भी इन्फॉर्मेशन हो तो आप लोग प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना क्या टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊँ, कौन सा आपका क्वेरीज है, सब कुछ। और अगर आज का वीडियो अच्छा लगा है तो please like share and subscribe करना मत भूलना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay safe, stay healthy, stay tuned for next video. Bye bye.